नवस्कार में विश्वानी विहारी नीज में आपका स्वागत है आज वे आज सितंबर ख़बरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर विपेसी ने असिस्टेंट के चोवाल इस रिक्तियों के लिए निकाली भरती हथी सूचना NIRF में भागेदारी के लिए बिहार के विश्व विद्याले करेंगे तयारी KBC के आज के एपिसोड में दिखेगी आरा की बेटी रजनी 10 सितंबर से शुरू हो रहा है रोड सेफ्टी T20 वर्ल्ट सिरीज तेजस्वी आदव ने उद्योग पतियों से की अपील बिहार में करें निवेश अब चली बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों के और विस्तार से BPSC ने असिस्टेंट के 44 रिक्तियों के लिए निकाली भरती अधिसूचना बिहार पुलिस सर्विस कमिशन BPSC ने असिस्टेंट के कुल मिला कर 44 रिक्तियों पर भरती के लिए अधिसूचना जारी की है इसके लिए अगर सैक्शन की योगता की बात की जाये तो आवेदक को किसी भी सब्जेक्ट में बैश्रोर डिग्री पास होना जरूरी है इच्छोग और योगी उमिद्वार इस वेकेंसी नूटिस से जूरी हुई समस्त जरूरी जानकारी और आवेदन करने के लिए इस वीडियो की इसी पेज पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए वेव लिंक पर जरूर क्लिक करें आवेदन करने की अंतिम तारिक 30 सितम बर 2022 तक है विस्तरित जानकारी के लिए आप ओफिशल बेब साइट www.bpac.bih.nic.in पर जाकर चेक कर सकते हैं मुख्यमंत्रे आज करेंगे रवर डैम का लोकारपन वहीं आज मुख्यमंत्रे तेशकुमार फल्गु नदी पर बने रवर डैम का उध घाटन करेंगे रवर डैम बनाने का खास मकसद यह था कि पिंददानी फल्गु नदी के शुद्ध जुल में तरपन कर सके मुख्यों मंतरी आज इस रबर डैम का लोकारपन कर तिर्थ यात्रियों को यह बड़ी सौगात देंगे NIRF में भागिदारी के लिए बिहार के विश्युविद्याले करेंगे तैयारी बिहार के ऐसे 13 विश्युविद्याले और 57 कॉलेजों की पहच्रान की गई है जो की NIRF यानी की National Institutional Ranking Framework 23 में भागिदारी की ठोस पातरता रखते हैं आपको बताते चुली की NIRF में संस्थानों के शामिल होने से रैंक मिलती है इसे संस्थानों की परतिष्ठा बढ़ती है संस्थान को राश्ट्री अस्तर पर पहच्चान मिलती है ऐसे संस्थानों के विद्यार्थियों को प्लेस्मेंट और उच सिक्षा के और बहतर रास्ते खुलते हैं इसी बीच उच सिक्षा विभाग पातरता रखने वाले इन सभी विश्य विद्यालों कुल्पतियों को NIRF 23 में भागिदारी लेने को कहा है NIRF में बिहार में अभी केवल दो सिक्षन संस्थान है फिलाल सिक्षा विभाग अगली रैंकिंग के लिए ठोस तैयारी कर रहा है जैमंगला गज इस वज़ों से हैं बेहत खास बिहार में कई दर्शनिया अतिहासिक और तिर्थ अस्थल मौझूद हैं जो कि आपके बिहार परियाचन को यादकार बना सकते हैं उन्ही में से एक है बेगुसराय का जैमंगला गज जैमंगला गज इतिहासिक नमक सत्याग्रा पथ परमझौल से पूरब बेगुसराय से 21 किलोमेटर दूर बेगुसराय गज पूरा के मध्य अस्थित है जैमंगला माता का मंदिर नमक सत्याग्रा पथ मुख्य शुरक से कडिब 1 किलोमेटर दूर अवस्थित है मंदिर चारो ओर से कावर जील से घिरा हुआ है अस्थानिय अस्मृतियों को विश्य पटल पर स्थापित करने हैं तो प्रतिवर्श्य यहां जैमंगला गट महोटसब कायोजन किया जाता है प्रथम जैमंगला गट महोटसब के मुखे अती थी प्रतिश्री रामनाथ को विंद जी थे ऐसी मानेता है कि यह राज्य जैमंगल का गट था फिलहाल इसकी अतिहासिक्ता पर शोध जारी है पुलिस जाज की खामियों पर इस दिन होगी अगली सुनवाई बिहार में पुलिस द्वारा साई ढंग और जमीनी अस्तर पर जांस्ट नहीं किये जाने के कारण अपरादियों को सचा नहीं मिल पाने के मामले में बिते दिन हाई कोट में सुनवाई की गई इसकी सुनवाई पटना हाई कोट के जस्टिस अश्विनी कुमार सीं की खंट पीठनी सुनवाई करते हुए राज्जु सरकार को जवाव देने के लिए 19 सितमबर 2022 तक की मोहलत दी है पिछली सुनवाई में कोट ने अस पस्ट रूप से कहा था कि पुलीस द्वाड़ा जाच में त्रूटी और कमियों के कारण बड़ी संख्या में अप्राधी सजा से बच जाते हैं कुछ ने इस पर काफी गंफिर चिंता जाहिर करते हुए कहा कि इस तरह के जाच से अप्राधियों को सजा नहीं मिल पाना सही नहीं है इस मामले पर अगली सुनवाई उनिस सिस्क्रम पर 2022 को की जाएगी के बिसी के आज के एपिसोड में दिखेगी आरा की बेटी रजनी बिहार से कई बेटे बेटियों ने बिगबी अमिता बच्चन के शो कौन बनेगा करोरपती का हिस्सा रहे हैं इसी सिलसिला को आगे बढ़ाते हुए आरा की बेटी ने भी कौन बनेगा करोरपती के मंच तक पहुँचन का टिकट कटवा लिया है अब देखना होगा कि रजनी कितनी धनराशी वहां से जीत पाती है रजनी के साक्षुनिक योगता की बात करें तो उन्होंने आरा के वीर कुबर सी विश्विद्याले से बीएट एवर मास्टरस जिग्री प्रापत की है मिली जोनकारी के नुसार रजनी मिश्वा की प्रारमविक सिक्षा मध्यपरदेश से हुई है पर शादी के बाद उच्च सिक्षा आरा शोहर से अर्जुकी है जुनियर डॉक्टरों ने मरेजों का इलाज किया बाद ही थी एक बार फिर से पीम सेच के जुनियर डॉक्टरों ने अपना हर्ताल शुरू कर दिया इस दोरान बीते दिन जुनियर डॉक्टरों ने इमर्जनसी का काम का स्थप कर दिया इसे मरेजों को काफी परेशानी का सा आपको बता दे कि मंगलवार की देर रात जिप्टी सीम तेजसु यादव पहुचे थे वहां के विवस्था को देखकर भौचा के रहा गए इस दोरान तेजसु यादव ने सुधार करने का निर्देश और कारवाई की चुताबनी देखर लोटे इसके कुछ घंटे बाद ही PMCH के जुनियर डॉक्टरों ने हरताल कर दी आज भी जारी रहेगा बारिश का सिलसिला बिहार में इंदेनों मौनसोन महरबान है इस बीच राजधानी पटना सहीद राज़ो के अधिकतर हिस्सों में बारिश का सिलसिला शुरू है वहीं आज की बात करें तो राजधानी पटना सहीद राज़ो के अधिकतर जुले में बारिश होनी की संभावना है राजधानी पटना सहीद भुजपूर, बकसर, कैमूर, रोहतास, और अंगवाद, गया, अरवल, जहानावाद, नालंदा, नवादा, शेकपूरा, लखी सराय, जमुई, बाका, मुंगेर, बेगु सराय, खगरिया, सहरसा, सुपॉल, मधेपूरा, भागलपूर, कटिहार, पुर्णिया, अररिया और किशिन गंजुचिले में आज एक दो जग हो, पर बारिश के साथ ही वजरपात के आश्रंका जुताई गई है, ऐसे मौसम में लोगों को अत्यधिक साफधान रहने के लिए कहा गया है, बिखाडियों को भीख नहीं देनी की की गई अपील, पित चाहते हैं, तो एक समाज कल्यान विभाग की ओर से बनाया गया, विख्षकों के लिए QR कोड से उसमें दान कर सकते हैं, जो लोग अकाउंट में विख्षकों के नाम पर विख्षा देते हैं, उस पैसे को विख्षकों पर खर्च किया जाता है, आपको बता दे कि समाज कल् आज की विश्वी से सुर्धा दी जा रही है। आज की विश्वी से सुर्धा दी जा रही है। इडी की टीम ने बड़ी कारवाई करते हुए रेलवे के एक बड़े अधिकारी की संपती जपत कर ली है। आज की विश्वी से सुर्धा दी जा रही है। यही नहीं एडी के द्वारा चंदेश्वर यादव के एवं उनके परिवार के नाम से चल रही चल अच्वल फिक्स डिपोजिट इंशुरेंस पॉलिसी मुच्वल फंड करीब साड़े तीन करोर का जब्द किया गया है। बारावी के विद्यार्चों को अंक सत्यापन के लिए दो दिनों का मौका। जारी करने के साथ ही बोड ने अंक सत्यापन का भी मौका दिया है जो चात्र अपने अंक से संतुस्ट नहीं हैं वो 9 और 10 सितंबर को अंक सत्यापन के लिए आविदन कर सकते हैं इसके लिए प्रतिविश्य चात्रों को 500 रुपे देने होंगे। तेजस्वी यादव का दावा अगले दो महीने में सुधरेगी स्वास्त विवस्था। दरसल बीतेरिन बुद्वार को सिविल सर्जन और बड़े चिकित्सक अधिकारियों के साथ बैचर की गई। जिन विपक्षी निताओं से मिल रहे उन्हें भी धोखात दे सकते हैं नितेश कुमार। उन्हें भी एक्जूट करने की बात कर धोखा दे सकते हैं। तेजस्वी यादव उन पर हावी हैं बता दे के सीम नितेश कुमार दिली में राष्टपती उपराष्टपती राहूल गांधी अर्विन केजरिवाल समेट वाम दलों के निताओं से मुलाकात की और उन से लोकसभा चुनाओं 2024 में बख्ष को एक्जूट करने पर चर्चा की राज़त ने निश्कासित नेताओं को दी बड़ी राहत जिप्टी सीम तेजस्वी यादव ने राज़त से निश्कासित नेताओं को बड़ी राहत दी है राज़त नेता और डिप्टी सीम तेजस्वी यादव पार्टी से बाहर निकाले गए नेताओं को राहत देते ह प्रदेश्य अध्यक्षु जग्दान अंसी ने इस सभी जुला ध्यक्षु वो राज्जु निर्वाचन पदाधी कारी ते था सभी जीला निर्वाचन पदाधी कारी को आदेश्य जारी कर दिया है। सैलाब का आकरामक रूख के दोरान वहां कई सैलानी भी मौजूद थे हालांकि किसी के हताहत होने की खबर नहीं आई है। सैलाब का क्याहर करीब एक घंटे तक जारी रहा। तेजस्वी यादव ने उद्योग पतियों से की अपील बिहार में करें निवेश। बिहार के टिप्टी सीम ने उद्योग पतियों से अपील करते हुए कहा कि खबरू की हेडलाइन से परशेपसन नहीं बनाएं। रिसर्च करें बिहार वास्ता में सुरक्षित जगह है यहां निवेश करें यहां जमीन भी उपलब्ध है दरसल बिहार के उपमुख मंतरी तेजस्वी यादव बितिन पतना के उद्योग विभा की कारिकरब में शामिल हुए इस दोरान उन्होंने उद्योग पतियों से ब निवेश नहीं खरी दारी हुजाएगी कौन सरकार जाएगी की उसके राजो में निवेश नहीं हो लेकिन एक माहौल बनाया जाता है कि बिहार का माहौल ठीक नहीं है निटिश कुमार का तीन दिवस्ये दिली दौरा हुआ संपन नितिश कुमार ने कहा कि हम लोगों की एक राय है कि अधिक से अधिक दल एक साथ हो कर राजियो और देश की विकास के लिए काम करें। राजपत का नाम बदल कर किंड़े सरकार ने कर्टब व्यपत कर दिया है निताजु की परतिमा से लेकर राष्टपती भवन तक के पत का नाम राजपत नहीं अब कर्टब व्यपत पढ़ोगा। शरक का नाम बदलने को लेकर राज़त ने मोधी सरकार पर तंच कसा है। शरक के लिए क्या होगा येदि आप नाम बदलना चाहते हैं। शरक का नाम बदलना चाहते हैं। शरक का नाम बदलना चाहते हैं। शरक का नाम बदलना चाहते हैं। 2000 में सही तो रास्ट शांती शिखर सम्मेलन के दौरान हिंदी में भाशन देते हुए पाकस्तान को लताडा और आज ही के दिन विश्व साक्षर्त दिवस के तौर पर मनाया जाता है। वाइरल खबर में आज हम बात करेंगे प्रती माह मिलने वाली 34 सोकी राश्वी के बारे में। की या दावा फर्जी है। इस तड़ा की किसी वेब साइट या लिंक पर अपनी नीजी जानकारी साज़ा ना करें। ऐसे संदेशों को फोर्वाड करने से पहले फैक्ट चेक जरूर कर लें। दूसरे सीजन का अगार सनी वार से होड़े जाड़ा है। इसके लिए शेहर के ग्रीन पार्क स्टेटियम को दुलहन की तरह तयार कर दिया गया है। इस रोड सेफटी वर्ल्ड सीरीज में प्रतिभाग करने वाले देश विदेश के खिलारियों का भी शेहर बहुशना शुरू हो गया है। वहीं बीते दिन ग्रीन पार्क स्टेटियम में न्यूजिलाइन और स्ट्रिलंका के खिलारी रोड सेफटी टीटी वर्ल सीडीज मैच के लिए भ्यास किया। मोधी कावनेट में इन दो बड़े फैसलों पर लगी मुहर। मोधी के 14,000 से अधिक केंट्री और नवोधे विद्यालेओं को मजबूत बनाते हुए पीम श्री अस्कूलों के रूप में विक्सित किया जाएगा। बिहार में मिले कोविट-19 के तेर सो से भी कम मामले। बिहार में बिते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 133 नए कोरोना मामलों की पुष्टी हुई है। इसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या 600 सरसच पर पहुँच गई है। बिहार में बिहार में बिते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 13451 सेंपल की जाच की गई है। इस दोरान 124 मरीज ठीक होकर घर भी वापर स्लोटे है। बीते दिन हमारे दोरा पुछेगे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब में कॉमेंट सेक्श में लिकर दिया था जिनोंने पुछेगे सवाल का जवाब दिया। महिंद्र कुमार, सोनु यादव, अमरजीत कुमार सी, पूनम कुमारी, मदन कुमार, भावेश कुमार, लक्षमे महतार, रविश रंकर, संज्रे कुमार, चंदन कुमार, मुहमद अर्शाद और गोडखनाद सी। चाला भूलें, धन्यवाद।